हेलो फ्रेंड, गुड मॉर्निंग। आप सब कैसे हैं फ्रेंड? मैं आशा करता हूं आप सब अच्छे होंगे। हाँ तो फ्रेंड, मैं हूं अभी सऊदी अरब में और यहाँ का टाइम हो रहा है आठ एट ओ क्लाक, यानी कि आठ बज रहा है और आज है फ्राइडे। तो फ्रेंड आज का जो टॉपिक है वो है serbia jobs के बारे में। जी हाँ, serbia का अर्जेंटली रिक्वायरमेंट है और आप लोग का सबसे ज़्यादा कमेंट भी अभी आज की डेट में यूरोप जॉब्स के बारे में ही आता है कि सर यूरोप का रिक्वायरमेंट बताइए। तो देखिए अभी मैं कैंप में था तो कैंप से अभी बाहर आ गया, जस्ट ये हम लोग का कैंप है, ठीक है ना। तो सोचा कि क्यों ना इस रिक्वायरमेंट के बारे में आप लोग को जल्द से जल्द बताया जाए, क्योंकि इंडिया की टॉप ऑफिस का रिक्वायरमेंट है और आप लोग को भी मालूम है कि जो भी जेन्युइन ऑफिस रहता है, जो भी जेन्युइन रिक्वायरमेंट रहता है जिसमें कि आप जाएँ तो आपका फ़्लाइट हो जाए, यानी कि फर्जी रिक्वायरमेंट नहीं हो, उसके बारे में मैं बताता हूँ। जो अच्छी रिक्वायरमेंट हो, अच्छा ऑफिस का रिक्वायरमेंट हो। तो अभी फ्रेंड आपसे बता दूँ कि serbia का रिक्वायरमेंट है और बहुत अच्छा रिक्वायरमेंट है, बहुत से इसमें ट्रेड का भी रिक्वायरमेंट है, ठीक है ना। कोई जॉब का रिक्वायरमेंट है, ठीक है ना। मैकेनिकल है डिपार्टमेंट का, बिल्ड बिल्डिंग डिपार्टमेंट का भी रिक्वायरमेंट है, ठीक है ना। इसमें तो आ, हम तीन चार टॉपिक पे बात करेंगे। सबसे पहले फ्रेंड मैं आपसे बता दूं कि अब हम बात करेंगे सबसे पहला कि क्या क्या ट्रेड का रिक्वायरमेंट है, यानी कि किस किस जॉब का रिक्वायरमेंट है, ठीक है ना, आपका उसमें है कि नहीं, किस जॉब का रिक्वायरमेंट है, इसके बारे में हम बात करेंगे। इसके बाद हम बात करेंगे कि क्या एक्सपीरियंस चाहिए, यानी कि जो ट्रेड का रिक्वायरमेंट है उसमें आपको क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए, क्या एक्सपीरियंस चाहिए, कितने साल का एक्सपीरियंस चाहिए। ज़्यादा से ज़्यादा लोग गलती ये कर देते हैं कि उनको यही नहीं मालूम रहता है कि उसमें फ्रेशर चाहिए या रिटर्नर चाहिए, या मान लीजिए कि स्टाफ पोस्ट का है तो उसमें डिप्लोमा चाहिए कि नहीं चाहिए। डायरेक्ट ऑफिस पे वो लोग पहुंच जाते हैं, वहाँ जाने के बाद फिर ऑफिस से कंसल्टेंट होता है, बात होता है, तो ऑफिस वाला बोलता है कि नहीं आपका नहीं होगा। तो फिर मान लीजिए जाने आने का खर्चा बर्बाद हो जाता है। ज़्यादातर हमारे भाई लोग हमारा वीडियो यू पी बिहार से देखते हैं और मैं जो रिक्वायरमेंट के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा मैं बताता हूँ, खासतौर में ज़्यादा से ज़्यादा मुंबई का रहता है, नहीं तो दिल्ली का रहता है, ठीक है ना। क्योंकि दिल्ली और मुंबई का मैं क्यों रिक्वायरमेंट बताता हूँ, बहुत से हमारे भाई लोग कमेंट भी करते हैं कि कोलकाता का बताइए, हैदराबाद का बताइए, लोकल एरिया का बताइए। तो भाई देखिए आपसे मैं बता दूँ कि जो अच्छा जो ऑफिस है, ज़्यादा से ज़्यादा अच्छी ऑफिस और इंडिया गवर्नमेंट का टॉप ऑफिस के लाइसेंसी और सर्टिफाइड ऑफिस के बारे में ही बताता हूँ। ये जो ऑफिस है ये मुंबई में ही है, ठीक है ना, दिल्ली में ही है, ज़्यादातर मुंबई में है। तो इसीलिए मैं उन्हीं ऑफिस के बारे में बताता हूँ, ना कि मैं कोई लोकल ऑफिस के बारे में जिसको हमको जानकारी नहीं है उसके बारे में नहीं बताता। बहुत से हमारे भाई लोग ये भी कमेंट करते हैं कि यूरोप जाने के लिए लखनऊ का लखनऊ के कोई ऑफिस के बारे में बताइए। तो भाई लखनऊ में मेरे हिसाब से कोई ऐसा ऑफिस नहीं है, ठीक है ना, तो इसलिए मैं नहीं बताता हूँ, ठीक है ना। और जो भी यूरोप जाने के लिए जो ऑफिस है वो दिल्ली में ही है और मुंबई में भी, और जगह होगी लेकिन हमको इन्फॉर्मेशन नहीं है। और जिस चीज़ का इन्फॉर्मेशन नहीं रहता है, जानकारी नहीं रहता है हमको, वो चीज़ मैं आप लोग से शेयर नहीं करता हूँ। क्योंकि एक अगर गलत मैं इन्फॉर्मेशन आप लोग को बताऊंगा, उससे मान लीजिए कोई बंदा फंस जा रहा है, कोई भाई हमारा फंस जा रहा है बाहर में जाकर, यूरोप में जाकर, गल्फ में जाकर, तो समझ लीजिए कि बहुत प्रॉब्लम होगा। समझ लीजिए मैं नहीं सोचता हूँ कोई भी हमारा भाई मैंने विदेश में जाकर यूरोप कंट्री या अफ्रीका कंट्री या कहीं पे भी जाकर फंसे, क्योंकि बाहर में इंडिया नहीं है कि आप कहीं पे भी मांग के भी खा लेंगे। यहाँ पे बहुत प्रॉब्लम है। अगर आपके जेब में पैसा नहीं है समझ लीजिए ना, तो खाने का भी प्रॉब्लम है समझ लीजिए। तो मैं नहीं सोचता हूँ कि जो भी हमारे सब्सक्राइबर लोग विदेश में या कहीं पर भी जाकर फंसे, ठीक है ना। इसीलिए मैं ज़्यादा से ज़्यादा फ्री रिक्वायरमेंट के बारे में आप लोग को बताता हूँ और जो इंडिया गवर्नमेंट का लाइसेंसी और सर्टिफाइड ऑफिस है उसी के बारे में बताता हूँ कि हमारे जो भी भाई लोग का फ्लाइट हो जेन्युइन हो और अच्छी आप कंपनी में जाए, ठीक है। तो फ्रेंड इसके बारे में हम बात करेंगे कि क्या क्या ट्रेड का रिक्वायरमेंट है और क्या एक्सपीरियंस चाहिए। इसके बाद हम बात करेंगे कौन सी ऑफिस का रिक्वायरमेंट है, यूरोप जॉब का रिक्वायरमेंट है तो किस ऑफिस में है, ठीक है ना, इसके बारे में हम बात करेंगे। तो फ्रेंड अभी तक आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बगल में बेल आइकन घंटी दबा दीजिए ताकि सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक पहुँचे। तो फ्रेंड सबसे पहले मैं बता दूँ कि यूरोप जॉब के बारे में सबसे आप लोग सबसे ज़्यादा आप लोग का कमेंट आता है। आप लोग को भी मालूम है कि जिस टॉपिक पे सबसे ज़्यादा कमेंट आता है हमारा वीडियो उस टॉपिक पे जरूर बनता है, ठीक है ना। तो अभी फाइनली यूरोप का रिक्वायरमेंट आ गया है serbia कंट्री का, ठीक है ना। serbia एक देश है, यूरोप में पड़ता है, ठीक है ना, जिसमें सैलरी आप लोग को भी मालूम है कि यूरोप में या तो यूरो चलता है नहीं तो डॉलर चलता है। तो ये सैलरी आपसे बता दूँ कि डॉलर में है और डॉलर में अब आप लोग को भी जानकारी होगा, नहीं जानकारी होगा तो सर्च कर लीजिए गूगल में। एक डॉलर का एटी थ्री रुपीज़ इंडिया का बन रहा है, यानी कि एक रुपया अगर आप डॉलर का सेंड कर रहे हैं इंडिया में तो तिरासी रुपया आपका बन रहा है। जो सैलरी है बहुत हाई सैलरी है, समझ लीजिए। वो सैलरी भी मैं बताऊंगा आपको कि कितना सैलरी है, डॉलर में शो किया है। बहुत से हमारे भाई लोग कमेंट करते हैं, जैसे मैकडोनिया का रिक्वायरमेंट अभी मैं कल शेयर किया, इसके पास से इसके पहले रोमानिया का रिक्वायरमेंट शेयर किया, तो बहुत से भाई लोग कमेंट कर रहे हैं कि सर सैलरी के बारे में नहीं बताया, प्लीज़ सैलरी को बताइए। तो भाई देखिए, जो आप इस सैलरी शो किया है, जो कंपनी शो किया है उसके बारे में मैं बताता हूँ। अब मान लीजिए जो शो ही नहीं किया, जो बताया नहीं, तो उसके बारे में मैं कैसे बताऊँ, ठीक है ना। तो जो शो करता है उसके बारे में मैं जरूर बताता हूँ। तो फ्रेंड बता दूं कि इसमें सैलरी शो किया है, यानी कि जो serbia का रिक्वायरमेंट है इसमें सैलरी भी बताया है कि कौन से ट्रेड में कितना डॉलर सैलरी है। मैं सब कुछ आपको बताऊंगा, यहाँ तक कि कैलकुलेट करके भी बताऊंगा कि इंडिया का कितना बनेगा, यानी कि जो जॉब में आप जा रहे हैं, जो सैलरी आपका मिलेगा आठ घंटे का, दस घंटे का, आपका कितना बनेगा इंडिया का, इंडिया का पैसा कितना आप जाकर कमाएंगे, ठीक है ना। तो सबसे पहले ध्यान से सुनिए क्या क्या ट्रेड का रिक्वायरमेंट है, ठीक है। तो फ्रेंड्स जो सबसे पहला ट्रेड है वो है shopping mall warehouse worker. जी हाँ, ये ट्रेड का बहुत से हमारे भाई लोग कमेंट भी करते थे, बहुत दिनों से कमेंट करते थे, तो मैं ऑलरेडी मैं रिप्लाई देता था कि भाई अपना डॉक्यूमेंट्स रेडी रखिए, यूरोप का जैसे ये ट्रेड का रिक्वायरमेंट आएगा तो मैं बताऊंगा। तो shopping mall warehouse worker का रिक्वायरमेंट है, ठीक है ना। और जो इसमें जो ये ट्रेड है इसमें जो वर्कर चाहिए वो पचास चाहिए, यानी कि फिफ्टीन वाई चाहिए, पचास बंदे चाहिए, ठीक है ना। Shopping mall warehouse worker, जी हाँ, इस ट्रेड का पचास बंदे चाहिए। जो सैलरी है फ्रेंड आपसे बता दूं कि एट आवर्स का चार सौ पचास यू एस डी डॉलर है। जी हाँ, चार सौ पचास यू एस डी डॉलर इसमें सैलरी है, आठ घंटे का सैलरी है। एक डॉलर का तिरासी रुपये इंडिया का बन रहा है, तो इसमें आप गुणा कर सकते हैं, तिरासी गुणे एटी थ्री गुणे चार सौ पचास, यानी कि फोर हंड्रेड फिफ्टी डॉलर से गुणा कर देंगे तो एट आवर्स का आपका सैलरी निकल जाएगा। इसके बाद अगर ओवर टाइम करते हैं, फ्राइडे सैटरडे करते हैं, एक चीज़ मैं बता दे रहा हूँ इन्फॉर्मेशन, इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन कि यूरोप कंट्री में ट्वेंटी टू डे ड्यूटी है, एट एट डे छुट्टी है, ठीक है ना। और गल्फ कंट्री में आपका चौबीस छब्बीस दिन ड्यूटी है और चार दिन छुट्टी है, तो बहुत बड़ा डिस्टेंस होता है, इसीलिए वहाँ पे सैलरी ज़्यादा मिलती है, ओवर टाइम ज़्यादा मिल जाता है। आठ दिन ओवर टाइम किए, इसके बाद से अगर चार घंटा दो घंटा ड्यूटी किए तो दो दो गुना आपका ज़्यादा सैलरी आ जाता है, ठीक है ना।
तो ये चीज़ सबसे बड़ा अंतर होता है। इसके बाद से प्लम्बर है, प्लम्बर आपका पंद्रह चाहिए, यानी कि फिफ्टीन वाई चाहिए, ठीक है ना। प्लम्बर में जो सैलरी है वो छः सौ यू एस डी डॉलर है, यानी कि six hundred U S D dollar दिया है इसमें सैलरी, ज़्यादा सैलरी है, ठीक है ना। इसके बाद mechanic sorry house maintenance technician चाहिए। जी हाँ, हाउस मेंटेनेंस टेक्नीशियन चाहिए। हाउस मेंटेनेंस टेक्नीशियन के भी हमारे बहुत से भाई लोग कमेंट करते थे, तो अभी फाइनली रिक्वायरमेंट आ गया है। इसमें जो सैलरी है वो five hundred fifty U S D dollar है, यानी कि पाँच सौ पचास यू एस डी डॉलर है, ठीक है ना। इसके बाद एल्युमिनियम फिटर का भी रिक्वायरमेंट है। इस एल्युमिनियम फिटर में विंडो जो विंडो का काम करते हैं वो चाहिए। इसमें जो ट्रेड है, मतलब जो बंदे चाहिए वो दस चाहिए, टेन वाइज, ठीक है ना। जो सैलरी है four hundred seventy five U S D dollar, यानी कि चार सौ पचहत्तर यू एस डी डॉलर इसमें सैलरी चाहिए, सैलरी है, ठीक है ना। और आपसे बता दूं कि इसके बाद मिग वेल्डर है, मिग वेल्डर चाहिए। इसमें जो सैलरी है छः सौ यू एस डी डॉलर है, यानी कि six hundred U S D dollar. इसके बाद टिग वेल्डर, जी हाँ टिग वेल्डर भी चाहिए। टिग वेल्डर का जो सैलरी है वो है eight hundred U S D dollar. इसके बाद पाइप फिटर भी चाहिए। पाइप फिटर का यू एस सैलरी है five hundred fifty U S D dollar, यानी कि पाँच सौ पचास यू एस डी डॉलर। इसके बाद पाइप फैब्रिकेटर भी है, ठीक है ना। तो पाइप फैब्रिकेटर का छः सौ यू एस डी डॉलर यानी कि six hundred U S D dollar दिया है, ठीक है ना। आपसे बता दूं कि फ्री फूड है, फ्री अकोमोडेशन है, फ्री ट्रांसपोर्टेशन, यानी कि सब कुछ कंपनी प्रोवाइड करेगी, ठीक है ना। रहना खाना पीना सब कुछ कंपनी की तरफ से है और बहुत अच्छी कंपनी का रिक्वायरमेंट है, लेकिन कंपनी शो नहीं किया। जो भी अच्छी ऑफिस रहता है और ज़्यादा से ज़्यादा अच्छी कंपनी रहता है तो कंपनी शो नहीं करता। जानते हैं क्यों? क्योंकि बहुत भीड़ लग जाएगा, क्राउड हो जाएगा, इसीलिए वो लोग कंपनी शो नहीं करता है, ठीक है ना। और और भी कुछ रीज़न है इसके वजह से बहुत से ऑफिस है कंपनी शो नहीं करता है, ठीक है ना। तो बहुत जो कंपनी है तभी फ्री फूड है, फ्री अकोमोडेशन है, फ्री ट्रांसपोर्टेशन है, सब कुछ कंपनी प्रोवाइड मतलब कर रही है, ठीक है ना। सैलरी सामने ही शो कर दिया है, तो बहुत अच्छा रिक्वायरमेंट है, ठीक है ना। और आप समझ लीजिए कि इसमें मैं बता दे रहा हूँ जो एक्सपीरियंस है आपका, एक्सपीरियंस इसमें गोल्फ एक्सपीरियंस कहीं नहीं लिखा है कि नहीं गोल्फ का एक्सपीरियंस चाहिए। अगर जो भाई लोग का गोल्फ का एक्सपीरियंस होगा तो बेटर होगा, इंडिया का एक्सपीरियंस होगा तो वो भी आप इस पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। मैं व्हाट्सअप नंबर बता दे रहा हूँ, इसमें आप व्हाट्सअप नंबर दिया है तो मैं सोच रहा हूँ कि क्यों ना आप लोग से शेयर कर दूँ। तो व्हाट्सअप नंबर नोट कर लीजिए आप इसका, seven four one two eight one five four eight one, ठीक है ना। ये जो शॉपिंग मॉल, प्लम्बर और house maintenance technician, aluminium fitter इसके लिए है। इसके बाद से M I G welder, T I G welder, pipe fitter and pipe fabricator का इसका व्हाट्सअप नंबर अलग है। मैंने अलग अलग जो वहाँ के साहब लोग हैं, अधिकारी लोग हैं, उन वो अपना हैंडल करते हैं, ठीक है ना। तो इसका व्हाट्सअप नंबर है seven zero two zero two five seven three nine one, ठीक है। फ्रेंड आपसे बता दूं कि आप इससे हमको कुछ लेना देना नहीं है, मैं कोई एजेंट नहीं हूं। मेरा मकसद सिर्फ ये है कि जो जेन्युइन रिक्वायरमेंट रहता है, अच्छा रिक्वायरमेंट रहता है, वो आप लोग को बताना, आप लोग का हेल्प करना कि हमारे जो भी इंडियन भाई लोग हैं जो हमसे जुड़े हैं, ज़्यादा से ज़्यादा पैसा जाकर अर्न करे, कमाए और अपने फैमिली का, बाल बच्चों का, अपने बीबी का अच्छा से ख्याल रखे, ठीक है ना। जो भी अपना ड्रीम है वो पूरा करे, ठीक है ना। मैं जेन्युइन इन्फॉर्मेशन और सही इन्फॉर्मेशन इसलिए बताता हूँ कि ताकि हम लोग जो धक्का खाए हैं, यहाँ पर आके फंसे हैं, ठीक है ना, शुरू में स्टार्टिंग में हमको कोई गाइड करने वाला नहीं था। तो ऐसे ही आप लोग के साथ में ना हो, आप लोग को अच्छा इन्फॉर्मेशन मिले, अच्छा कंपनी में जाए और अच्छा पैसा कमाए, ठीक है। तो फ्रेंड फाइनली मैं बता रहा हूँ कि किस ऑफिस का रिक्वायरमेंट है। तो ये है protect engineering industrial private limited. जी हाँ, protect engineering industrial private limited ये ऑफिस है, ठीक है ना। और इंडिया की टॉप ऑफिस, अच्छी ऑफिस का रिक्वायरमेंट है, ठीक है ना। तो इसका मैं बता दे रहा हूँ कि हमेशा इसमें रिक्वायरमेंट नहीं आता है, जो भी आता है जेन्युइन आता है, ठीक है ना। हाँ, एक चीज़ है, आपका भी फ़र्क बनता है कि जो भी आप ऑफिस में जाए अच्छा से जांच पड़ताल कर ले, किसी को पैसा पहले न दे, ठीक है ना। जब आपका काम हो जाए, वीज़ा आ जाए, वीज़ा चेक करा लीजिए, उसके बाद पैसा दीजिए, ठीक है ना। तो एड्रेस नोट कर लीजिए protect engineering industrial private limited का। तो जो एड्रेस है अलेवन जीरो फाइव बटा अलेवन जीरो सिक्स, यानी कि ग्यारह जीरो ग्यारह शून्य फाइव बटा ग्यारह शून्य सिक्स, आर्केडिया आर्केडिया एन सी पी मार्ग, जी हाँ, आर्केडिया एन सी पी मार्ग, नरीमन पॉइंट, मुंबई, ये एड्रेस है, ठीक है ना। आपसे बता दूं कि लिस्ट में लिखा है कि only shortlisting candidate can attend final interview, यानी कि इसका मतलब हो गया कि केवल शॉर्टलिस्टिंग, जिसका शॉर्टलिस्टिंग हो गया रहेगा, साक्षात साक्षात्कार हुआ रहेगा, वही फाइनल क्लाइंट के पास इंटरव्यू दे सकते हैं। यानी कि डायरेक्ट आप चाहेंगे कि डायरेक्ट क्लाइंट इंटरव्यू दे दे, मैंने फाइनल क्लाइंट के साथ में, तो आपका नहीं होगा। तो आप इस पर जाकर अपना शॉर्टलिस्टिंग करा लीजिए। शॉर्टलिस्टिंग आप इस पर चल रहा है, ठीक है ना। किस ऑफिस से? Protect engineering industrial private limited, ये ऑफिस पे अपना जाकर। हाँ, शॉर्टलिस्टिंग के लिए फ्रेंड आपसे बता दूं कि original passport, biodata, experience certificate plus photo साथ में लेकर जाइएगा, समझ रहे हैं ना। एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट यानी कि इंडिया में कहाँ काम किए हैं या गल्फ में काम किए हैं, विदेश में काम किए हैं, वो एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट। बायोडाटा आप का पूरा जन्म कुंडली होता है, नाम, गांव, पासपोर्ट का एक्सपायरी डेट, इशू डेट सब उस पर लिखा रहता है, वो लेकर जाइएगा, फोटो ले लीजिएगा, ठीक है ना। पासपोर्ट ओरिजिनल होना चाहिए। बहुत से लोग क्या करते हैं कि पासपोर्ट नहीं लेकर जाते हैं, बोलते हैं कि दूसरे ऑफिस में जमा है, तो भाई ये सब ऑफिस है कि ऐसे नहीं होगा, ओरिजिनल पासपोर्ट आपका देखेगा, ठीक है ना, तभी जाकर आपका शॉर्ट लिस्टिंग होगा और फाइनल क्लाइंट इंटरव्यू दे पाएंगे, ठीक है। तो जो भी भाई लोग स्टेट से हैं, ठीक है ना, अपना जो ट्रेड में बताया, तो जाकर आप इस पर शॉर्ट लिस्टिंग कर करा लीजिए और अपना फाइनल क्लाइंट इंटरव्यू दीजिए। बहुत अच्छा रिक्वायरमेंट है serbia यूरोप जॉब के बारे में। तो ओके फ्रेंड, I hope कि हमारा इन्फॉर्मेशन आप लोग को अच्छा लगा। अच्छा लगा तो प्लीज लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिएगा, और अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ऐसे इन्फॉर्मेटिव इन्फॉर्मेशन और वीडियो मैं बनाता हूँ, देता हूँ आप लोग को, गल्फ से रिलेटिव, यूरोप कंट्री से रिलेटिव, वीजा, टिकट, पासपोर्ट और कंपनी से रिलेटिव। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए गुड बाय, बाय बाय।